Hello friends, most welcome to my channel beauty and hair styles. आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ कि आप अपनी क्रीज को, आई शेडो क्रीज को किस तरह से फाइंड आउट कर सकते हैं। आज मैं आपको दो तरीके बताऊंगी क्रीज को फाइंड आउट करने के। देखिए, बहुत सारे पर्सन्स ऐसे होते हैं जिनको पता ही नहीं लगता कि उनकी क्रीज कौन सी है। जैसे आप देखिए, मेरी हुडी आइज हैं। हुडी आइज कौन सी होती हैं? जब ये वाला पार्ट उनके बीच में एक, एक लाइन सी होती है ना, जो ये पार्ट उसके ऊपर गिर जाता है, नीचे वाले पैलेट जो होती है उसके ऊपर गिर जाता है, तो आइज हुडी आइज होती है। अब मेरी क्रीज कौन सी है? ये वाली जहाँ पे दोनों मिल रही हैं, लेकिन अगर मैं यहाँ कोई कलर लगाती हूँ वो दिखाई नहीं देगा। सपोज कि मैंने अपनी आई शेडो पैलेट से एक कलर लिया है और वो मैंने यहाँ पे लगाया, अपनी क्रीज पे लगा दिया ये, ठीक है, ये मेरी क्रीज है। लेकिन अगर मैं ओपन करती हूँ तो एक दिखाई ही नहीं, कलर दिखाई नहीं दे रहा। क्यों नहीं दिखाई दे रहा? क्योंकि मेरी ये जो ऊपर वाला पार्ट है वो नीचे वाली पैलेट के ऊपर है। तो क्रीज कैसे फाइंड आउट करनी है? देखिए, क्रीज को फाइंड आउट करने का पहला तरीका, दो तरीके हैं, ठीक है ना, दो तरीके हैं अपनी क्रीज को फाइंड आउट करने के। सबसे पहला तरीका ये है कि आपने क्या करना है, एक स्पून लेना है, स्पून, चम्मच, और आपने अपना ब्रश लेना है और अपनी आई शेडो पैलेट रेडी रखनी है, ठीक है। अब आप क्रीज कैसे फाइंड आउट करोगे? सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको इस स्पून को अपने इस तरह से, इस तरह से रखना है, इस तरह से, यानी कि ये जो चीज़ है ना आपकी, ये वाली जो चीज़ है, ये वाली ऊपर वाली, ये वाला जो पार्ट है, ये वाला, ये पार्ट आपके इस एरिया तक आए जहाँ पे ये दोनों मिल रही हैं, जहाँ आपकी आईज ख़त्म हो रही है ना, यानी कि दोनों का सेंटर जो है वहाँ पर, यहाँ पे जब आप अपने स्पून को लगाओगे ना, आपको पता लग जाएगा कि आपकी आईज कहाँ पे ख़त्म हो रही है, ठीक है ना। तो आपकी, जब आप इसको ऐसे रखते हो, आपने कलर लेना है अपना, जो भी आप कलर चूज़ कर रहे हो, मैं थोड़ा हल्का सा डार्क कलर चूज़ कर रही हूँ ताकि आपको दिखाई दे, तो मैंने यहाँ पे रखा और अब मैं यहाँ पे ब्लेंडिंग करना स्टार्ट कर रही हूँ। यहाँ पे मैं क्या कर रही हूँ, ब्लेंडिंग करना स्टार्ट कर रही हूँ अपने कलर के साथ। तो मैंने जो भी कलर आप पिक कर रहे हो वो पिक करें, अपनी ब्लेंडिंग करना स्टार्ट कर दें।
अब ये देखिए, ये जो है, ये जो पार्ट आया है ना, अब ये वाला पार्ट जहाँ पे मैंने अब कलर दिया है, अब ये है मेरी क्रीज। अब आईज ओपन कर रही हूँ, कलर दिखाई दे रहा है ना, पहले नहीं दिखाई दे रहा था, है ना। तो ये मेरी क्रीज है। सबसे पहला तरीका है आपको फाइंड आउट करने का कि आपको कलर कहाँ देना है, एक तो ये है। सेकेंडली मैं आपको दूसरा दिखाती हूँ, दूसरा तरीका मैं आपको बताती हूँ कि आपको किस तरह से अपनी क्रीज को फाइंड आउट करना है। तो आपको क्या करना है, आप यहाँ पे लीजिए अपना कंसीलर। ये फर्स्ट तरीका, फर्स्ट वे है। दूसरा तरीका, आपने यहाँ पे कंसीलर लिया, देखिए मैं यहाँ पे इसे लगा देती हूँ, थोड़ा ज़्यादा सा लगाएंगे और इसको इस तरह से ओपन करूँगी मैं। अब देखिए मैंने इसको इस तरह से नीचे करके इसे ओपन किया अपनी आईज़ को। अब मैंने यहाँ पे लगाया था ये और ये ऊपर चला गया, है ना। लगाया मैंने नीचे था और ये ऊपर चला गया। मैं आपको एक और, अगर आप ज़्यादा इफेक्टिवली देखना चाहते हैं तो मैं, मैंने हल्का सा लिक्विड कंसीलर लिया है, वो मैंने क्रीम बेस लिया था, ये मैं लिक्विड लिया है और मैं यहाँ पे लगा देती हूँ इसे, ये देखिए, और मैं इसको ओपन करती हूँ तो ये फैल गया ना, ये देखिए। अब क्या हुआ, जब मैंने नीचे लगाया था ऊपर चला गया। अब ये जहाँ, यानी यहाँ पे लगाया था ये मैंने और यहाँ पे आ गया। नीचे करेंगे, आईज ओपन करेंगे तो ये ऊपर, ये देखिए मैंने आईज ओपन की तो ये ऊपर लग जाता है। अब ये मैक्सिमम जहाँ लगा है, मैक्सिमम कहाँ लगा है ये, यहाँ पर, ए यहाँ पर, ये जो एरिया है ये, इसका मतलब ये है कि ये जो एरिया है जहाँ पे ये लगा है ये मेरी क्रीज है। क्रीज को चेक करने का बिल्कुल आसान तरीका है। एक तो स्पून लो और लगाओ और उससे ब्लेंड करके और वहाँ पे कलर लगाओ, वो आपकी क्रीज है। नेक्स्ट, जहाँ पे स्पून ख़त्म होता है ना, जहाँ आप लगाते हो और उसके ऊपर, वो आपकी क्रीज होती है। नेक्स्ट, आपने अपना फाउंडेशन या कंसीलर लिया, उसको लगाया और आईज इस तरह करके ओपन कर ली। ओपन करके मैक्सिमम जहाँ तक आ रहा है ये आपकी क्रीज है। ये, ये जो है ये मेरी क्रीज है। अब मैं इसको ज़रा मैं आपको क्रीज बना के दिखाती हूँ। ये है ना मेरी क्रीज, ये, ये वाली, ये वाली। तो इसको प्रॉपरली आपने बना लेना है अपने ब्रश की हेल्प से।
तो ये मेरी आ गई क्रीज। अब आपको समझ में आया कि क्रीज कहाँ पे होती है। इसको नीट एंड क्लीन कर लें, कॉर्नर तक लेके आए और अपने एक पतले से ब्रश की हेल्प से इसे नीट एंड क्लीन करें। बस यहाँ तक मैंने इसको बना लिया, ठीक है। इसको अच्छे से और पाउडर की हेल्प से आप इसे सेट कर लें। ये क्या हो गई आपकी क्रीज। अब आपको आपकी क्रीज पता लग गई। अब आपने इसमें कलर कैसे देना है, देखिए अभी मैंने साइड में कोई कलर नहीं दिया, मैंने कहीं भी कोई कलर नहीं दिया। सपोज कि मैं साइड में हल्का सा आ, तो टोन दे देती हूँ, जो कि है मेरी ब्लू स्टोन दे देती हूँ हल्की सी। यहाँ पे मैं हल्का सा ब्लू टोन देती हूँ, बिल्कुल जस्ट नॉर्मली मैं दे रही हूँ आपको जस्ट बताने के लिए। और ऊपर हल्का सा इसको ब्लेंड कर दिया। अब आपको क्या पता लगा, आपको क्रीज दिखाई दे गई अपनी। अब ये जो एरिया है, मुझे क्या करना है, मुझे इस पे कलर देना है। मैं चाहती हूँ मैं पिंक पिगमेंट दूँ, मैं चाहती हूँ कि मैं ना हल्का सा पिंक पिगमेंट दूँ इस एरिया में, हल्का सा। लेकिन मैं आजकल बहुत ट्रेंड है कि ये चीज़ जो है वाइट रहती है, है ना, बहुत ट्रेंड में है ना। तो मैंने क्या किया है कि मैंने अपना ब्लेंडिंग ब्रश लिया, ब्लेंडिंग ब्रश की हेल्प से मैंने हल्की सी जो स्किनी टोन होती है अपने आई शेडो पैलेट से, जो स्किनी सी कलर की टोन होती है, ये वाली लाइट से कलर की टोन होती है, ये वाली टोन ली है और इसको मैं यहाँ पे ब्लेंड कर देती हूँ। बिल्कुल प्रॉपरली मैंने इसे ब्लेंड कर दिया। आजकल ये आई शेडो काफ़ी ट्रेंड में है। किया, ठीक है, आ गई ये हमारी क्रीज आ, आपको पता लग रही है, ठीक है, हमारी क्रीज भी दिखाई दे रही है। अब मैं चाहती हूँ कि इसमें ना मुझे हल्का सा थोड़ा सा पिंक पिंक टोन आए, यानी कि लिटिल बिट पिंक पिगमेंट दिखाई दे मेरे कॉर्नर पे, यहाँ पे। तो मैं क्या करूँगी, मैंने हल्की सी ग्लू लेनी है और इस ग्लू को मैं यहाँ पे लगाऊंगी साइड में, जस्ट साइड में डायगोनल ही लगाऊंगी, डायगोनल ही लगा रही हूँ। और ये जो पिगमेंट है वो भी मैंने ज़्यादा नहीं देना है, बिल्कुल लाइट पिगमेंट दूंगी मैं। तो मैंने यहाँ से पिगमेंट लिया है, मेरा पिंक पिगमेंट, और इसमें मैंने हल्का सा इसको निकाला ब्रश की हेल्प से मैंने इसे पिक किया और लाइट सा पिंक पिगमेंट दूंगी ताकि एक अच्छी सी टिंट आए। अब देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे पिगमेंट लगाया है पिंक। ये काफ़ी अच्छा पिगमेंट लग रहा है, लेकिन मैं चाहती हूँ कि मैंने भी ये जो बीच की लाइन है यहाँ पे भी ये पिगमेंट नज़र आए। तो उसके लिए मुझे क्या करना है, ऑब्वियसली मुझे अपने ब्रश की हेल्प से एक लाइन क्रिएट तो मैंने क्या करूँगी, यहाँ पे ब्रश की हेल्प से एक लाइन क्रिएट करूँगी।
करूँगी मैं यहाँ पर।
ये जो लाइन है ये मैं अपनी ग्लू से लगानी है ये हमने, और यहाँ पे हमने अपना वही पिगमेंट लेना है जो कि हम अप्लाई करना चाहते हैं, ठीक है। तो मैंने मिस क्लेयर का ही यहाँ पे पिंक पिगमेंट लिया है जिसको कि मैं अप्लाई कर देती हूँ। थोड़ा थोड़ा सा आपने लेना है पिगमेंट और इस तरह से डैब डैब करते हुए आपको इसको लगाना है। तो आपका जो पिंक टिंट है यहाँ पे आएगा। सो फ्रेंड्स ये देखिए, और यहाँ पे इसे शेड दे देना है, इस तरह का शेड दे देना है। नीचे से हमने लाइट ही रखा और यहाँ से हमने इसे शेड दे दिया। तो ये हो गया है हमारे पास कंप्लीट। तो इस तरह से आप ये आई शेडो अप्लाई कर सकते हैं। और नेक्स्ट हमारा अभी इसमें बहुत सारी चीज़ें जो है वो बाकी हैं। दैट इज़ हमारी आईलाइनर आप अप्लाई करोगे, आप अपना कॉर्नर में हाइलाइटर अप्लाई करोगे, ये सब कुछ अभी रेस्ट ऑफ चीज़ें हैं हमारी बची हुई हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पे अपना हाइलाइटर लिया है जो कि मैं यहाँ पे अप्लाई कर रही हूँ, और इस ही हाइलाइटर को मैं अपने इस एरिया में भी अप्लाई कर देती हूँ हल्की सी शाइन के लिए, जो यहाँ पे मैंने क्रीज छोड़ी थी, और नीचे की साइड भी अप्लाई कर देंगे। बाकी आप अपना अलाइनर अप्लाई कीजिए और जो भी आप अप्लाई करना चाहते हैं वो अप्लाई कीजिए। आपको प्रॉपरली जो है इसकी बहुत ही अच्छी और यूनिक एक और चीज़ कर सकते हैं कि अगर आप चाहते हैं बीच में एक सेंटर में एक प्रॉपर लाइन दिखाना तो वो भी आप दिखा सकते हैं।
यहाँ पे आप
ऑब्वियसली आपने एक ब्रश लेना है, उस पर कंसीलर लेना है और इस तरह से अपनी क्रीज लाइन को रिप्रेजेंट कर सकते हैं ताकि वो प्रॉपरली रिप्रेजेंट हो। ये इस चीज़ के लिए है, प्रॉपर रिप्रेजेंटेशन के लिए। इस तरह से। सो फ्रेंड्स, इस तरह से आप क्रीज कट आई शेडो लगा सकते हैं बहुत ही easily. So friends, I hope so कि आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। Thank you video देखने के लिए और ज़्यादा अपडेटिंग वीडियोस के लिए आप मेरे channel beauty And hairstyles में सब्सक्राइब कर सकते हैं और आप अपना लाइनर वगैरह कंप्लीट करेंगे तो ये प्रॉपर लुक आएगा। Thank you friends, good bye.